Hello guys welcome back to my channel. तो आज मैं लेकर आया हूँ एक और बाईसाइकिल लाइट की review, जो कि है cateye ampp 500, जो कि 500 ल्यूमेंस की लाइट है और यूएसबी रिचार्जेबल लाइट है और cateye brand की तरफ से आता है ये, जो कि एक अच्छा ब्रांड माना जाता है। तो चलिए देखते हैं इसकी specifications and box content. Let's start. तो फर्स्ट देख लेते हैं इसकी स्पेसिफिकेशंस। तो ये 500 ल्यूमेंस की मैक्सिमम आउटपुट देता है। चलिए और स्पेसिफिकेशंस देख लेते हैं। तो जैसे कि आप सब देख सकते हैं, एक डे टाइम mode है। इस, इस लाइट को आप किसी भी वेदर में ले जा सकते हैं, मतलब बारिश हो या धूप, ये इतनी जल्दी ख़राब नहीं होने वाला। ऑप्टिक क्यूब लेंस के साथ में आता है, साइड विजिबिलिटी भी आपको देता है। इसमें लो बैटरी इंडिकेटर है और इसका माउंट जो है फ्लेक्स टाइट है और साथों साथ आपको टू ईयर की वारंटी भी मिल जाता है। तो चलिए अब इसका बैटरी का तो चलिए अब लाइट का मोड्स देख लेते हैं। तो अभी देख सकते हैं लाइट का चार mode में आता है, जो कि है फर्स्ट है हाई mode, जो कि आपको 500 ल्यूमेंस का मैक्स आउटपुट देता है। फिर है सेकंड लो mode, जो 3 आवर चलता है और 250 ल्यूमेंस का मैक्स आउटपुट देता है। डे टाइम hyperconstant आपका 5 आवर चलता है, जो कि 500 एंड 250 ल्यूमेंस का कॉम्बिनेशन में चलता है। और flashing mode जो कि 50 आवर तक चलता है, जो कि उसका मैक्स आउटपुट होता है 200 ल्यूमेंस। 250 शो कर रहा है बट होता है 200 ल्यूमेंस। तो इसका चार्जिंग टाइम 4 आवर से 8 आवर, 1 एम्पियर का चार्जर से चार्ज करने पे 4 आवर लगता है, बाकी 0.5 एम्पियर के चार्जर में आपको 8 आवर लगेगा। 117 ग्राम इसका लाइट का वेट है और लाइट का जो प्राइस है बॉक्स में शो किया गया है लगभग 3000। एज़ पर योर कंट्री इसका प्राइस अप डाउन होता रहता है। तो चलिए अभी बॉक्स कंटेंट देख लेते हैं।
तो चलिए अभी बॉक्स को साइड में रखते हैं। अभी मेन लाइट यूनिट को साइड में रखते हैं। तो हमें पहले मिलता है एक मैनुअल, जो कि इसमें ही है, आपका वारंटी कार्ड इसमें ही है। मैनुअल के, मैनुअल में ही आपका वारंटी मिल जाता है, जो कि दो साल का है। साथ में आपको मिलता है एक USB to micro USB data cable, जो कि लाइट को चार्ज करने के लिए काम में आता है। और आपको मिलता है ये माउंट, जो कि फ्लेक्स टाइट बोला गया है। नॉर्मली इसको ऐसे निकाल के हैंडल बार में लगा के, इसको ऐसे लगा के, फिर इसको ऐसे करके जब आप टाइट करोगे तो आपके हैंडल बार में फिट हो जाएगा। तो चलिए अभी मेन लाइट यूनिट के तरफ आते हैं, तो जो कि है ये। तो ये है हमारा मेन लाइट यूनिट, देख सकते हैं ampp 500 लिखा हुआ है साइड में। इसकी बॉडी प्लास्टिक बिल्ड में आता है, जो कि एक तरफ से माइनस पॉइंट है और एक तरफ से प्लस पॉइंट भी। इसका प्लस पॉइंट क्यों है? क्योंकि एल्यूमिनियम से प्लास्टिक हल्का होता है, तो इसलिए प्लास्टिक यूज़ किया गया है। और एल्यूमिनियम और माइनस पॉइंट क्यों इसलिए है क्योंकि प्लास्टिक बॉडी उतना हीट बाहर नहीं निकल सकता। एल्यूमिनियम बॉडी होने से हीट ज़्यादा से ज़्यादा बाहर निकल जाता है, प्लास्टिक बॉडी में वैसा नहीं होता। तो ये रहा ऑप्टिक्यूब लेंस और ये रहा माउंट। इस बटन को लॉन्ग प्रेस करने से आपका हाई मोड, जो कि ऐसा है, और फिर से एक बार क्लिक करने से लो मोड, जो कि 200 ल्यूमेंस का मैक्स आउटपुट देता है। तीन, तीन घंटे ये आपका नॉन स्टॉप बैकअप दे देगा। फिर आता है आपका डे लाइट मोड, मतलब कि डे लाइट hyperconstant जो कि बोला गया है, वो है कुछ ऐसा, जो कि 500 एंड 250 ल्यूमेंस का कॉम्बिनेशन में देता है। और लास्ट आता है आपका flashing mode, जो कि आपको 200 ल्यूमेंस का आउटपुट देता है और फ्लैश करता है।
ओवरऑल लाइट की क्वालिटी की अभी बात करें तो क्वालिटी बहुत ही अच्छा है और लॉन्ग टर्म यूज़ के लिए ये लाइट बहुत ही अच्छा है, क्योंकि आपको इसमें दो हज़ार का वारंटी भी मिलता है, टू साल का। तो आपको इसमें दो साल का वारंटी मिलता है। साथों साथ cateye एक जाना माना बहुत ही बेहतरीन brand है, तो आप लोग इस लाइट के लिए जा सकते हैं। तो अभी मैं इसका रात में जाके जो एक अंधेरे जगह पे जाऊंगा और इसका टेस्ट करूंगा, तो तब आप लोगों को एक अंदाज़ा हो जाएगा कि इसका ब्राइटनेस क्या है कि नहीं है। तो ये कुछ ऐसा है। इसको माउंट पे लगाने के लिए आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा ज़्यादा, ऐसे लेके माउंट को ऐसे स्लाइड कर देना है अंदर की तरफ, बस माउंट में लग जाएगा और बाकी माउंट आपको हैंडल बार में लग जाएगा। और इसको माउंट से खोलने खोलने के लिए इस इसको दबाना है और फिर इसको दबाना है सामने की तरफ स्लाइड, बस। तो चलिए अभी फिर से मिलते हैं रात में।
तो मैं अभी एक अंधेरे जगह पे आ, आया हूँ जहाँ पे मैं cateye ampp500 का टेस्ट करने वाला हूँ कि इसका ब्राइटनेस कैसा है या नहीं है। तो मैंने साइकिल की हैंडल पे माउंट कर दिया है cateye को। तो चलिए अभी टेस्ट करते हैं। तो फर्स्ट अभी इसका लोएस्ट mode, तो ऐसा कुछ इसका ब्राइटनेस है। कैमरा पे थोड़ा कम दिखाई दे रहा है, एक्चुअल में थोड़ा ज़्यादा है, एक्चुअल में कुछ ज़्यादा है। तो, तो अभी इसका stroke mode, daylight mode कुछ ऐसा है, और इसका ब्लिंकिंग mode अभी कुछ ऐसा है। यह है ब्लिंकिंग mode और इसका हाई mode.